Hello friends, welcome to my YouTube channel English with Maya. And कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे होंगे फ्रेंड। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग क्लास पढ़ेंगे T.S. Eliot के बारे में, जानेंगे उनकी T.S. Eliot की जितनी भी बायोग्राफी है उसके बारे में पढ़ेंगे, जितने भी वर्क्स हैं उनको जानेंगे, जितना भी उन्होंने वर्क किया है सब कुछ आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। फ्रेंड्स, ये जो क्लास है आपके TGT PGT सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो चाहे अदर स्टेट का हो या फिर यूपी का। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखते हैं पहला question, what was T.S. Eliot's writing limit per day? जो T.S. Eliot थे उनका पर डे का लिमिट क्या था? 3 आवर्स पर डे। उनका जो पर डे का लिमिट था राइटिंग करने का, तो वो था उनका 3 घंटे पर डे वो राइटिंग करते थे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. Why did T.S. Eliot never return to Harvard to take the final oral examination for PhD degree? मतलब जो T.S. Eliot थे वो पीएच डिग्री के लिए जो, अ, फाइनल ओर-, ओरल एग्जामिनेशन लिए थे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से, तो वापस वो कभी नहीं मतलब चाहते थे कि वो उनको वापस कभी आए। तो वो कौन सा वो था, क्यों नहीं चाहते थे? तो वर्ल्ड वार फर्स्ट का क्या था, इंटरवेन हुआ था, इसी वजह से वो नहीं चाहते थे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. Which book aroused interest in T.S. Eliot in the poetry of Lafargue, a French symbolist? कौन सी ऐसी बुक थी जो कि T.S. Eliot में कि पोएट्री को जो, अ, लॉफ्रॉग पोएट्री, लॉफ्रॉग का जो पोएट्री थी वो फ्रेंच सिम्बोलिस्ट को मतलब बढ़ावा देती थी, तो वो थी उनकी बुक आर्थर सिमंस की द सिम्बोलिस्ट मूवमेंट। क्या था? आर्थर सिमंस का द सिम्बोलिस्ट मूवमेंट था। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Eliot is often charge with, Elian Eliot is often charge with, तो क्या था? ऑब्स्क्योरिटी था। क्या था फ्रेंड? ऑब्स्क्योरिटी। नेक्स्ट देख लेते हैं, T.S. Eliot took special interest in the philosophy of, जो T.S. Eliot थे उनका फिलोसफी में स्पेशल इंटरेस्ट क्या था? पतंजलि। क्या था? पतंजलि का उनको स्पेशल इंटरेस्ट था। ठीक है। T.S. Eliot may have been the first person to write the word, T.S. Eliot may have been the first person to write the word, so क्या था? बुलशिट था। क्या था? बुलशिट। नेक्स्ट देख लेते हैं, who wrote Hamlet and his problem. Who wrote, किसने लिखा था हैमलेट एंड हिज प्रॉब्लम को? तो वो लिखा था, इनका वर्क था T.S. Eliot का। कौन सा? Hamlet and his problem. Next देख लेते हैं, T S Eliot learn Greek philosophy at, T S Eliot learn Greek philosophy at, T S Eliot ने ग्रीक फिलोसफी कहाँ से मतलब लर्न किया था? तो वो था कौन सा कॉलेज था? मेट्रॉन, है ना, मेर्टन कॉलेज था। क्या नाम था उनका? मेर्टन कॉलेज। नेक्स्ट देख लेते हैं, who wrote in my beginning is my end, in my end is my beginning. ये कमेंट्स किसने कहे थे? तो ये कमेंट्स कहे थे T S Eliot ने। किसने कहे थे? T S Eliot ने। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. After his death, उनकी मृत्यु के बाद his preserve his legacy by editing and adding several notes the letter of T S Eliot. मतलब कि T S Eliot की मृत्यु के बाद T S Eliot के जो सेवरल नोट्स, जितने भी नोट्स बचे हुए थे उनके एडिटिंग करना, एडिंग करना, ठीक है, तो किसने किया था? तो उनकी जो वाइफ थी वही सब, उनकी वाइफ मतलब कि डेथ के बाद उन्होंने ही उन्हों क्या किया था, एडिटिंग एंड एडिंग किया था उनके जितने भी बचे हुए नोट्स से लेटर थे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. Sweeney Agonistes is a by T S Eliot. Sweeney Agonist T S Eliot द्वारा क्या था? तो ये एक प्ले था। स्वीनी एगोनिस्ट ये T S Eliot द्वारा लिखा गया एक प्ले था। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot's incomplete play is, T S Eliot incomplete play, T S Eliot का जो इनकम्प्लीट प्ले था वो कौन था? तो वो था स्वीनी एगोनिस्ट। कौन सा था फिर? स्वीनी एगोनिस्ट। ये इनका इनकम्प्लीट प्ले था जो कि कंप्लीट नहीं हो पाया था। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. Title of Sweeney Agonist is inspired from, जो स्वीनी एगोनिस्ट का जो टाइटल था वो किससे इंस्पायर्ड हुआ है? तो वो है मिल्टन का सैमसन एगोनिस्ट से। मिल्टन, मिल्टन का जो सैमसन एगोनिस्ट प्ले है, ठीक है, जिसे हम लोग वर्ड्स प्ले के नाम से भी जानते हैं, तो उसी से इंस्पायर्ड होकर के इन्होंने, ए, स्वीनी एगोनिस्ट प्ले रखा था। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot was awarded the medal of Florence in, तो ये कब था? ये था 1959 में। चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot was the dash of his parents seven children. जो T S Eliot थे वो उनके पेरेंट्स के सेवन चिल्ड्रन थे। कितने थे? सेवन चिल्ड्रन, जिनमें से वो कौन थे? तो वो सबसे क्या थे? यंगेस्ट थे। ठीक है। In his childhood T S Eliot was specially fond of, अपने मतलब जब T S Eliot बचपन में वो किससे स्पेशलिस्ट थे? एडवेंचर्स ऑफ टॉम सॉयर के लिए। किससे? Adventures of Tom Sawyer.
नेक्स्ट देख लेते हैं हिज फर्स्ट पोएम्स, उनकी जो फर्स्ट पोएम्स थे written at the age of 14, उन्होंने कब लिखा था? 14 की एज थे में उन्होंने उन, अपनी फर्स्ट पोएम लिखा था। तो वो किससे इंस्पायर्ड होके, वर इंस्पायर्ड बाय, किससे इंस्पायर्ड होके लिखा था? तो वो थे एडवर्ड फिटगेराल्ड की रुबियत ऑफ उमर खय्याम, इससे उन्होंने इंस्पायर्ड होकर के उन्होंने लिखा था अपनी फर्स्ट पोएम्स। ओके, देख लेते हैं next one, who wrote the metaphysical poets. Metaphysical poets किसने लिखा है? तो ये लिखा है T.S Eliot ने। किसने लिखा है? T.S Eliot ने। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, the first long poem after his conversation was, the first long poem conversation after his conversation was, तो वो कौन सी पोएम थी? वो थी एस वेडनेसडे। कौन सी थी? एस वेडनेसडे। देख लेते हैं next one, dash express the pangs and the strain involved in the expectations of religious belief and religious discipline. Okay, तो ये था एस वेडनेसडे, राइट ऑप्शन ये बन जाएगा। देख लेते हैं next one, in 1964 he received presidential medal of freedom from. 1964 में उन्होंने उनको क्या मिला था? उन्होंने रिसीव किया था प्रेसिडेंटियल मेडल किसके? ऑफ फ्रीडम के लिए। किससे, किससे उन्होंने रिसीव किया था? तो वो किया था उन्होंने यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। किससे? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से उन्होंने 1964 में प्रेसिडेंटियल मेडल ऑफ फ्रीडम क्या किया था? रिसीव किया था। ओके, देख लेते हैं next one, who is known as the most daring poet of twenty century. मतलब कि ट्वेंटी सेंचुरी के मोस्ट डेयरिंग पोएट किसे माना, मतलब जाना जाता है? तो वो है T.S Eliot. किसे जाना जाता है फ्रेंड? T.S Eliot को। ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन। देखिए T.S Eliot received a degree in BA. T.S Eliot ने बीए की डिग्री रिसीव की थी विद इन 3 इयर्स में। कब? नाइनटीन हंड्रेड नाइनटीन, 1909 में, instead of the usual 4 years. क्या ये बात सही है? तो ये है बिल्कुल ट्रू, ठीक है, क्योंकि 13 इयर्स की डिग्री उन्होंने क-, कितने ईयर में पास की था? 4 इयर्स में। चलिए देख लेते हैं next one questions. T.S Eliot died of. T.S Eliot किससे मतलब उनकी मृत्यु हुई थी? तो वो थी एफिज्मा से। किससे? एम्फिज्मा से उनकी मृत्यु हुई थी। देख लेते हैं नेक्स्ट वन, द क्रिटे, हाँ, the Criterion by dash was the most distinguished international critical journal of the period. तो उन्हें माना जाता है T.S Eliot. ओके, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को।
T S Eliot's first volume of verse was, T S Eliot का जो फर्स्ट वॉल्यूम था वो कि-, किसमें था? वर्स का फर्स्ट वॉल्यूम था वो कौन सा था? वो था Prufrock and other observations, Prufrock and other observations. Okay, चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot the Waste Land concludes with, किसमें कंक्लूड किया था? तो ये था संस्कृत वर्ड में। वेस्टलैंड जो था वो था संस्कृत वर्ड में क्या किया गया था? कंक्लूड किया गया था। देख लेते हैं next one. In 1986 the US postal service issued a 22 cents stamp in T S Eliot honour. तो वो क्या था? बिल्कुल राइट था। 1986 में यूएस पोस्टल सर्विस से उनको इशू किया गया था 22 सेंट स्टैम्प टी एस इलियट को ऑनर के रूप में। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। Aldous Huxley referred to him as, Aldous Huxley refer किया गया था उनको, क्या था वो? The most bank clerky of all banks clerk. ये वर्ड किसके लिए कहा गया था? टी एस इलियट के लिए। किसने कहा था? एल्डस हक्सले ने कहा था, the most bank clerky of all banks clerks. देख लेते हैं next one. T S Eliot was married. T S Eliot की कितने बार मतलब कि मैरिड हुए थे वो, कितनी बार मैरिज किए थे? तो वो किए थे 2 टाइम्स। कितनी बार? 2 बार उन्होंने अपनी शादी की थी। नेक्स्ट वन देख लेते हैं। T S Eliot had no children. T S Eliot had no children. T S Eliot को कहा जाता है क्या? हैड नो चिल्ड्रन। सो ये क्या है? बिल्कुल सही बात है, ट्रू है। Who wrote the play the Elder Statesman? किसने कहा था कि द एल्डर स्टेट्समैन? तो ये कहा था, किससे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है टी एस इलियट को। देख लेते हैं next one. April is the cruellest month of all. Is taken from most important lines है। April is the cruellest month of all. तो ये टी एस इलियट के वेस्टलैंड में बात कही गई है, April is the cruellest month of all. Okay, चलिए देख लेते हैं next one. The Waste Land by T S Eliot is an, the Waste Land by T S Eliot is an. T S Eliot द्वारा जो वेस्टलैंड लिखा गया है वो क्या है? तो वो है एक एलेगरी। क्या है? एलेगरी है। देख लेते हैं नेक्स्ट वन क्वेश्चंस को। The cocktail party is a dash by T S Eliot. एक कॉकटेल पार्टी है वो टी एस इलियट द्वारा लिखी गई है, तो ये क्या है? ये एक प्ले है। क्या है फ्रेंड? ये एक प्ले है। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot father Henry Burr Eliot was an, तो ये क्या थे? इंडस्ट्रियल एंड फिलैंथ्रोपिस्ट। जो टी एस इलियट के जो फादर थे हेनरी वर इलियट, वो कैसे थे? वो थे इंडस्ट्रियलिस्ट एंड फिलैंथ्रोपिस्ट थे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one.
T.S. Eliot was essayist, publisher, playwright, literary critic and और क्या थे वो? जो T.S. Eliot थे उसको उनको पोएट भी कहा जाता है, इसे ए हाँ एसेइस्ट कहा जाता है, publisher, playwright, literary critic and उनको एडिटर भी कहा जाता है। ओके, ये सारी बातें आप याद रखेंगे। T.S. Eliot married Vivian Highwood in, so right option बन जाएगा आपका 1915। देख लेते हैं next one, what family did he belong to? तो कौन सी फैमिली से बिलोंग करते थे? बोस्टन ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करते थे। कौन? T S Eliot. Who said, किसने कहा next to of course God America I love you? तीन कहा था T S Eliot ने। किसने कहा था? T S Eliot ने। ओके, चलिए देख ले देख लेते हैं next one. T S Eliot serve as Charles Norton professor of poetry at. T S Eliot serve as Charles Norton professor of poetry at. तो कहाँ से उन्होंने मतलब कि अपना सर्व किया था? चार्ल्स नॉर्टन प्रोफेसर कहाँ बने थे? तो वो बने थे हार्वर्ड में। ओके, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में। Which modern poet allowed to Chaucer is one of his poems? तो किसे? T S Eliot को अलाउ किया गया था। देख लेते हैं next one. What is common between the Wasteland by T S Eliot and Ulysses by James Joyce? उसमें क्या कॉमन था? Both were published in 1922, मतलब कि दोनों ही के कब पब्लिश किए गए थे? 1922 में। Both present similar views of predicament of modern man, मतलब दोनों में ही सिमिलरिटी ये दिखाई गई थी कि मॉडर्न मैन की क्या प्रेडिकामेंट के बारे में, ठीक है, व्यूज दिए गए थे। तो ये सिमिलरिटी थी उसमें वेस्टलैंड एंड यूलिसिस में। देख लेते हैं next one. What movie is based on T S Eliot really bad marriage? किस मूवी में T S Eliot को रियली बैड मैरिज मतलब कि बेस किया गया है? वो है टॉम एंड विव। क्या है? टॉम एंड विव में। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. T S Eliot was born in. T S Eliot मतलब कहाँ पैदा हुए थे? सेंट लुइस मसूरी में। कहाँ पे पैदा हुए थे? सेंट लुइस मसूरी में। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आप इनको अच्छे से याद रखेंगे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. What movement did T S Eliot belong to? कौन सा मूवमेंट था जिसे T S Eliot बिलोंग करते थे? वो था मॉडर्निज्म, जिसे न्यू क्रिटिसिज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मॉडर्निज्म, जिसे न्यू क्रिटिसिज्म बोलते हैं। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. Who wrote journey of the Magi? किसने लिखा था द जर्नी ऑफ मैगी? तो ये लिखा था T S Eliot ने। किसने लिखा था? टी एस। इनके जितने भी वर्क्स हैं आप फ्रेंड्स बिल्कुल याद रखिएगा, क्योंकि ये TGT PGT दोनों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ओके, PGT के लिए तो खास तौर से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, TGT के लिए भी। Okay, what poem of T S Eliot is called drama of literary anguish?
T.S. Eliot की कौन सी पोएम थी जिसे बोला जाता था called drama of literary anguish? तो वो था Prufrock and other observations. Okay, चलिए देख लेते हैं next one. Who wrote the poem Portrait of a Lady? Portrait of a Lady poem किसने लिखा था? तो ये लिखा था T.S. Eliot ने। किसने लिखा था? T.S. Eliot ने लिखा था Portrait of a Lady. Next देख लेते हैं, who compare Dickens to Shakespeare? किसने कंपेयर किया था डिकेंस को शेक्सपियर से? तो वो किया था T.S. Eliot ने। किसने किया था? T.S. Eliot ने कहा था who compare Dickens to Shakespeare. देख लेते हैं next one, in what words did T.S. Eliot compare Dickens to Shakespeare? क्या वर्ड्स थे जिसमें कंपेयर किया गया था डिकेंस टू शेक्सपियर को? T.S. Eliot ने कंपेयर किया था, वो वर्ड्स थे Dickens can with a phrase make a character as real as flesh and blood. ये वर्ड कहे गए थे, ठीक है, कंपैरिजन में किसके? डिकेंस टू शेक्सपियर के। देख लेते हैं next one, He was a director or working editor of the publishing firm of. He was a director or working editor of the publishing firm of. So क्या है? Faber and Faber Limited. Faber and Faber Limited. T.S. Eliot became a naturalized British subject in, कब मतलब कि ब्रिटिश सब्जेक्ट्स में वो नेचुरलाइज हुए थे? तो वो थे 1927 में। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. T.S. Eliot the Waste Land is based on. T.S. Eliot का जो वेस्ट लैंड था वो किस पर बेस्ड था? वो था the legend of the Fisher King पे। किस पे बेस्ड था? The legend of the Fisher King. Okay, चलिए देख लेते हैं next one. The figure that appears throughout the Waste Land is, the figures that appears throughout the Waste Land is, okay, तो वो है टार्सियस। क्या है? टार्सियस। नेक्स्ट देख लेते हैं, in which poem T.S. Eliot wrote speak to me why, why do you never speak. T.S. Eliot ने कि किस पोएम में कहा गया speak to me why do you never speak, speak, तो ये कहा गया है द वेस्ट लैंड में। किसमें कहा गया है फ्रेंड्स? द वेस्ट लैंड में। T.S. Eliot four quartets is based on. T.S. Eliot की फोर क्वार्टेट्स जो वर्क है ये किस पर बेस्ड है? तो ये बेस्ड है म्यूजिकल पैटर्न पर। किस पर? ये म्यूजिकल पैटर्न पर बेस्ड है। ओके, चलिए देख लेते हैं next one. The theme of T.S. Eliot four quartets. Four quartets से T.S. Eliot की जो फोर क्वार्टेट्स की जो थीम है वो क्या है? तो वो है artistic conscious, consciousness, artistic consciousness. Okay, चलिए देख लेते हैं next one. Who said about T.S. Eliot the Waste Land that is a crosswords puzzle and a spurious verbal algebra?
किसने कहा है T.S. Eliot के बारे में? क्या the Waste Land that it is a crossword puzzle and a spurial spurious verbal algebra. तो ये कहा है विंधम लेविश ने। किसने कहा है? विंधम लेविश ने कहा है। देख लेते हैं next one, who viewed T.S. Eliot's The Waste Land as the longest poem in the English language because of its profundity, perplexity, uh, perplexity and den-, uh, density of poetic illusion, myth and meaning. ये कहा है किसके व्यूज हैं? एजरा पाउंड के व्यूज हैं। ओके, देख लेते हैं next one, T.S. Eliot The Waste Land was dedicated to. T.S. Eliot Waste Land को मतलब कि डेडिकेट किया गया है, T.S. Eliot की जो वेस्ट लैंड है उसको डेडिकेट किया गया है किसको? वो किया गया है एजरा पाउंड को डेडिकेटेड किया गया है। Okay, T.S. Eliot was assistant editor of, T.S. Eliot assistant editor थे वो किसके? तो वो थे द एगोइस्ट के। किसके? द एगोइस्ट के। देख लेते हैं next one, T.S. Eliot was awarded Order of Merit in. T.S. Eliot award को अवार्ड दिया गया था ऑर्डर ऑफ मेरिट का, वो कब दिया गया था? तो वो दिया गया था 1948 में। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, T.S. Eliot was born in. T.S. Eliot का जन्म कब हुआ था? वो हुआ था 1888 में। Okay, T.S. Eliot received BA degree in. T.S. Eliot को बीए की डिग्री कब रिसीव की थी? तो वो की थी 1909 में। ओके, कब की थी? 1909 में वो बीए की डिग्री रिसीव किए थे। देख लेते हैं next one, Prufrock is a, Prufrock is a, Prufrock क्या है? तो ये है लेफोरगिवन पोयम है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं next one, love song of J Alfred Prufrock. Love song of J Alfred Prufrock है, ये क्या है? ये इंटीरियर मोनोलॉग है। क्या? एन इंटीरियर मोनोलॉग है। Okay, the title of love song of J Alfred Prufrock is, इसका टाइटल क्या था? तो ये टाइटल है इसका आयरोनिकल है ये। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, love song of J Alfred Prufrock opens with, तो किससे स्टार्ट होता है, किससे ओपन्स होते हैं? तो let us go then you and I, इससे ये स्टार्ट होता है। Who are you and I in the first lines of love song of J Alfred Prufrock. ठीक है, तो ये है Prufrock's publish public personality and the ego, ये कहा गया है इसको। चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं नेक्स्ट, The men who influence him at Harvard were George Santayana the philosopher and poet and the critic Irving. ठीक है, किस, किससे मतलब कि कौन थे वो जो इन्फ्लुएंस हुए थे ये सारी बातों से, तो वो इन्फ्लुएंस हुए थे Babbitt. Okay, from Babbitt he derived an, तो वो थे बैबिट से क्या डिराइव्ड किया, तो एंटी रोमांटिक एटीट्यूड को क्या किया था, डिराइव किया गया था। नेक्स्ट वन देख लेते हैं, Eliot was to pursue four careers, editor, dramatics, literary critic and, तो वो क्या थे, फिलोसफिकल पोएट भी थे। ओके, चलिए देख लेते हैं next one, T S Eliot was probably the most erudite poet of his time in the, तो वो क्या था, English लैंग्वेज में क्या किया गया था, प्रोबेबली किया गया था। नेक्स्ट वन देख लेते हैं, he sought a poetic diction that might be spoken by an educated person being dash, तो वो थे neither pedantic nor vulgar. Okay, चलिए देख लेते हैं next one, T S Eliot took the first title of Waste Land from Charles Dickens novel. T S Eliot ने अपने वेस्टलैंड का जो फर्स्ट टाइटल था वो चार्ल्स डिकेंस के नॉवेल से लिया था। तो वो कौन सी नॉवेल थी, तो वो थी आवर म्यूचुअल फ्रेंड्स थे। किससे, आवर म्यूचुअल फ्रेंड्स से ये नॉवेल लिया गया था। ओके, तो ये थी फ्रेंड्स टी, ts Eliot के कुछ most important facts जो हम लोगों ने आज इसकी मतलब कि रिवाइज़ किया है और इसके काफ़ी हद तक के क्वेश्चंस हम लोग रिवाइज़ कर लिए हैं और जितने भी ज-, बाकी बचे हुए क्वेश्चंस हैं वो हम लोग कल करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स ये क्लास कैसी लगी आप कमेंट्स बॉक्स में आप अपने कमेंट्स ज़रूर शेयर किया करें और ये क्लास अपने जितने भी पढ़ने वाले फ्रेंड्स हैं उन तक आप शेयर कर दिया करें। ओके फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड्स अगर इसी तरीके की क्लास देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें एंड शेयर करें। Thank you so much.